हेलो, मैं हूं डॉक्टर गणेश और आप देख रहे हैं kulswamini homeo चैनल। हम देखेंगे कि ABHYANG क्या है। या ABHYANG यानी तेल की मालिश करना, बॉडी के ऊपर तेल लगाना, इसको ABHYANG कहते हैं। ABHYANG का महत्व जो है तो कई सारे ग्रंथों में, आयुर्वेद के जितने भी ग्रंथ हैं, कई सारे ग्रंथों में ABHYANG का विशेष या अनन्य साधारण महत्व बताया है। वाग्भट जी ने जो ABHYANG का है विशेष और बहुत सारा वर्णन किया है, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। लेकिन उसके पहले जो लोग हमारे चैनल के ऊपर नए हैं वो लोगों ने आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम हमारे चैनल के ऊपर कई सारे वीडियो ऐसे लाते हैं जिससे आपको आ, कई सारे रोगों से आपको मुक्ति कैसा करना है या कई सारे रोगों से आपको आ, क्या इलाज करना है, इसके बारे में हम बताते हैं। तो आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप हमारा चैनल शेयर करें। हम देखेंगे कि ABHYANG कैसा करते हैं। या ABHYANG यानी क्या कि खाली बॉडी के ऊपर तेल का लगाना है, बाद में थोड़ा मसाज करना है, ऊपर से नीचे तक तेल लगाना है। एक बार अब जो अपने बाल होते हैं बॉडी के ऊपर, तो वो बालों की दिशा में थोड़ी थोड़ा तेल लगाना है, बाद में उल्टी दिशा में भी थोड़ा सा तेल लगाना है। इससे जो है तो तेल आपके बॉडी के अंदर जाएगा और आपको ज़्यादा उसका फ़ायदा होगा। उसके बाद में जो है तो थोड़ी देर बाद उटन लगाते हैं। उटन लगाने के बाद में थोड़ी देर रुक जाते हैं। रुकने के बाद में कम गर्म पानी से नहाना है। ABHYANG जो है ना तो बॉडी के ऊपर तेल लगाना है, लेकिन हर कोई तो आ, हमेशा नहीं कर सकता, इसलिए शास्त्र ने ऐसा बताया है तो कम से कम बालों के ऊपर तेल लगाना है, सिर के ऊपर तेल लगाना है, उसके बाद में जो है पैरों के ऊपर तेल डालना है और पैरों के जो नीचे का पैर भाग होता है उसको तेल का मालिश करना है। उसके बाद में कान में भी तेल डालना है। हम देखते हैं कि दिवाली के टाइम में जो है तो शरद ऋतु ख़त्म होते आता है, गर्मी कम कम हो जाती है और ठंड की शुरुआत हो जाती है, ठंड बढ़ जाती है और हेमंत ऋतु का आगमन होता है। इस हेमंत ऋतु का आगमन होने के बाद में अपनी त्वचा जो है शुष्क पड़ जाती है, ड्राई हो जाती है और इसके वजह से अपने को कई सारे स्किन के प्रॉब्लम होते हैं। ये ABHYANG के लिए कौन सा तेल लगाना चाहिए? ABHYANG के लिए कोई भी तेल यूज कर सकते हैं, जैसा कि खोबरे का तेल है, शेंगदाने का तेल है या तिल का तेल है, ये भी यूज करते हैं। लेकिन सबसे अच्छा जो तेल है तो तिल का तेल होता है, आ, क्योंकि तिल के तेल से आ, आपकी अच्छी तरह से मालिश होके आपको कई सारे रोगों से मुक्ति दिलाने का काम ये तिल का तेल करता है। जैसा कि हम देखेंगे कि तिल का तेल से मालिश करते हैं तो आप में जितने भी वात के रोग होते हैं वो उनका कम हो जाता है। ये मालिश के जो है ना तो कई सारे फ़ायदे होते हैं, ABHYANG के कई सारे फ़ायदे होते हैं। उसमें हम देखेंगे ये एक तो वात रोग के कम हो जाती है, उसके बाद में आपकी त्वचा जो है निखर जाती है, उसके बाद में जो आपको नींद की कुछ समस्या है तो वो नींद की समस्या भी कम हो जाती है, तो आपकी आयु की वृद्धि होती है। कई सारे लोगों को बहुत ही कम उम्र में आँखों की रोशनी कम हो जाती है, तो इस आँखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए आयुर्वेद शास्त्र में ये Abhyang का बहुत सारा महत्व दिया है। यदि आप अपने पैरों को तेल लगा के मालिश करते हैं तो कुछ दिन बाद ऐसा देखने में आएगा कि ये आपकी जो आँखों की रोशनी है तो कई गुना बढ़ जाएगी और बढ़ी हुई दिखने में भी आएगी। यदि आपको ये हमारा वीडियो पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो शेयर करें और जो लोग नए हैं हमारे चैनल के ऊपर वो आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। Thank you, thank you.